Next question. Uh, question says the time period of uh, a mass suspended from a spring is T. If the spring is cut into four equal parts and the same mass is suspended from one of the parts, सवाल ये है कि, uh, new time period will be, options है T by four, T, T by two या फिर टू टी। अगेन बहुत आसान सवाल है। सिचुएशन uh, कुछ इस प्रकार है कि ये आपका एक स्प्रिंग और स्प्रिंग का कांस्टेंट के, इसके ऊपर हमने मास यहाँ पे हैंग किया तो इसका टाइम पीरियड जब ये ऑसिलेट किया two pi under root M by K आता है। अब हमने क्या किया, इस स्प्रिंग को, इसकी लेंथ एल थी, अब हमने इस स्प्रिंग को कट किया, वन फोर्थ लेंथ का आपका स्प्रिंग लिया, तो ये जो स्प्रिंग है इसकी लेंथ हो गई एल बाय फोर और इसका स्प्रिंग कांस्टेंट के डैश हो गया। हमें बताना है टाइम पीरियड क्या होएगा। नाउ इसको अगर अपने, हमने ये बात एल एन, एन एल एम में भी पढ़ी है, ये बात हम एस एच एम में भी डिस्कस करते हैं, इसका जो के डैश होएगा वो हो जाएगा फोर के टाइम्स, बिकॉज ये आपका, हम पहले भी बात कर चुके हैं, के एल जो आता है वो आपका कांस्टेंट होता है, यानी कि के जो है आपका इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है वन बाय एल के। सो इसका जो के डैश है वो फोर के हो जाएगा। सो उस केस में आपका जो टाइम पीरियड आएगा उसको हम लिख सकते हैं two pi under root M by four K. Now बाकी चीज़ें तो आपका टी बन जाएंगी। सो ये टी टू जो है आपका, टी टू लिख लेते हैं, ये हो जाएगा आपका T divided by under root of four, यानी कि हो गया टी बाय टू, है right. So based on this हम कह सकते हैं कि option number C, T by two would be the correct choice.